जय माता दी दोस्तों, आप सभी लोग अपने दुश्मनों से परेशान होते होंगे। जाने अनजाने में आपकी किसी से दुश्मनी हो गई होगी। आज के समय में दुश्मनी एक ऐसी चीज बन गई है जहां इंसान छोटी छोटी बातों पर बुरा मान जाता है, क्योंकि हर व्यक्ति बहुत जल्दी सफल होना चाहता है। कई बार आपके आस पड़ोस में, आपके ऑफिस में सफलता को लेकर भी अच्छे लोगों से भी आपकी दुश्मनी हो सकती है। सबसे पहली बात, आप अपनी जुबान पर लगाम लगाएं। कभी भी किसी भी व्यक्ति को बोलने से पहले दस बार सोचें कि हम क्या उसे बोल रहे हैं, क्योंकि दुश्मनी की सबसे बड़ी वजह है हमारी जुबान। हमने कुछ बोल दिया और सामने वाले ने गलत समझ लिया और यहीं पर दुश्मनी पड़ गई और शब्द वापस नहीं लिए जा सकते। आप सिर्फ कह सकते हैं कि मैं अपने शब्द वापस लेता हूँ, लेकिन आपने अपने शब्द तो प्रेजेंट कर दिए और अगले इंसान का दिल दुख चुका है। और एक बार जो गांठ बन जाती है तो वो फिर बंद ही जाती है। तो जरूरत सिर्फ आपकी इतनी है कि आप कब किसी को क्या कह रहे हैं इस बात का जरूर ध्यान रखें। दूसरी बात है कि दो व्यक्तियों के बीच में अगर लड़ाई हो रही है और किस बात पर हो रही है और हमें उस बात का बिल्कुल पता नहीं है तो हमें उसमें नहीं पड़ना चाहिए। आप बीच बचाव तो कर सकते हैं, लेकिन बिना लड़ाई की वजह जाने आपने पक्ष का साथ दिया। तो दोस्तों, जो चीज हमें नहीं पता है क्या घटना है, क्या वजह है, तो उनसे आप दूरी बनाएं, क्योंकि अधिकतर दुश्मनी की वजह यही है। तीसरी बात, जो लोग हमारे बहुत खास हैं, यदि वो हमें कोई भी बात कह देते हैं तो उसका मनमुटाव मत करिएगा, उसे बैठकर सुलझाएं, क्योंकि जो लोग अच्छे होते हैं उन्हें कोई भी भ्रमित कर सकता है, क्योंकि वो बहुत ही भोले और सरल होते हैं। किसी भी बात को बैठ के करें, मसले को सुलझाएं। चौथी बात है कि अगर आपकी किसी से दुश्मनी है और दुश्मनी की कई वजह हो सकती है, तो भी आप उसे सुलह पर अग्रसर करें, बातचीत करके बात को खत्म करने की कोशिश करें और वही आपके लिए अच्छा है। तो दोस्तों, अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो कभी भी आपके शत्रु नहीं होंगे। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।